नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। समूचा उत्तर भारत भीषण ठंड में ठिठुर रहा है। अलाव नाकाफी साबित हो रहे हैं। ठंड से लोगों की मौत तक हो रही है। घरों में बंद लोग भी ठंड के चलते अपनी जान गंवा रहे हैं। कोई हार्ट अटैक से तो कोई ब्रेन स्ट्रोक का शिकार हो रहा है। अत्यधिक ठंड से धमनियों में बह रहा खून जम रहा है। ठंड और शीतलहर से पूरे उत्तर भारत को अपने आगोश में ले लिया है। देश के आधे से ज्यादा इलाकों में भीषण शीतलहर जारी है। सोमवार सुबह दिल्ली, यूपी, बिहार और पंजाब के कई इलाकों में विजिबिलिटी ना के बराबर रही। मौसम विभाग ने बताया कि दिल्ली के कई इलाकों में विजिबिलिटी 50 से 25 मीटर तक दर्ज की गई। सोमवार सुबह पंजाब के बठिंडा, राजस्थान के गंगानगर, यूपी के आगरा और लखनऊ में भी विजिबिलिटी शून्य रही। मध्य प्रदेश का नौगांव देश का सबसे ठंडा स्थान रहा। यहाँ पारा माइनस वन तक पहुंच गया। तो वहीं हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, यूपी और मध्य प्रदेश में 10 जनवरी से शीतलहर से थोड़ी राहत की उम्मीद जताई जा रही है। उत्तरी हिमालयी क्षेत्र में मंगलवार की शाम को एक नया पश्चिमी विक्षोभ दस्तक दे रहा है। इसकी वजह से पूरे उत्तर भारत, मध्य भारत के न्यूनतम तापमान में तीन से चार डिग्री तक बढ़ने का आसार है। Bihar, झारखंड, छत्तीसगढ़, ओडिशा और तेलंगाना में तीन दिन बाद तापमान में गिरावट हो सकती है। देश की राजधानी दिल्ली की बात करें तो यहाँ लगातार पांचवें दिन शीतलहर जारी रहेगी। मौसम विभाग ने सोमवार के दिन दिल्ली के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। हालांकि मंगलवार से थोड़ी सर्दी कम हो सकती है। दिल्ली के ज्यादातर प्राइवेट स्कूलों में 15 जनवरी तक छुट्टी बढ़ा दी गई है। मध्य प्रदेश में भी कड़ाके की ठंड पड़ रही है। यहाँ भी सोमवार को ठंड और शीतलहर जारी रहेगी। ग्वालियर, चंबल के इलाकों में कहीं-कहीं हल्की बारिश भी हो सकती है। राजस्थान के चुरू में तापमान लगातार माइनस में ही रहा। सीकर जिले के ज्यादातर इलाकों में सोमवार सुबह बादल छाए रहे। फतेहपुर में दिन का न्यूनतम तापमान 3.5 डिग्री तक जा सकता है। वहीं Bihar में भी सर्दी का सितम जारी है। गया में पारा 2.9 डिग्री तक लुढ़क चुका है। कोहरे की वजह से एक फ्लाइट पटना की जगह कोलकाता पहुंच गई। मौसम विभाग ने सर्दी को लेकर अलर्ट जारी किया है। यूपी की बात करें तो ये प्रदेश अभी मनाली और शिमला से भी ज्यादा ठंडा है। यूपी के 32 शहरों में मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। झारखंड के 17 जिलों में पारा 10 डिग्री से नीचे पहुंच गया है, जबकि छोटा नागपुर की रानी कहे जाने वाले नेतरहाट में पारा एक डिग्री तक पहुंच गया। कोहरे की वजह से उत्तर भारत में 29 ट्रेनें देरी से चल रही हैं। दिल्ली में इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर भारी कोहरे की वजह से 15 विमान देरी से उड़ान भर सके, तो वहीं आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर सोमवार सुबह कोहरे की वजह से दो दो हादसे हो गए, जिनमें आठ लोगों की मौत हो गई। इस खबर पर आपकी क्या राय है जरूर बताइए। जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।